जिला अस्पताल के मरीजों के लिए 200 बेट पर ऑक्सीजन की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी जिसके लिए जिला अधिकारी के पहल पर PM केयर फंड से आयूर कमपनी और टोरेट कमपनी द्वारा ऑक्सीजन प्लांट लगाया चाहेगा जिसके संबंद भी जिला चकी साला के प्रमुक अधिक्षक डॉक्टर अभयचन शिर्वास्त्वा ने बताया कि ओक्सीजन प्लांट लगाने के लिए जिला अस्पताल में दोनों कमपनीयों को जगा अवंटित कर दी गई है तथा ऑक्सीजन प्लांट लगाने के लिए बिजली की वेवस्था भी की जा रही है जिसको लेकर ट्रांसफार्मर की चमता भी बढ़ाई जाएगी प्रमुक अधिक्षक ने कहा कि ओक्सीजन प्लांट लग जाने से जिला अस्पताल में भरती मरीचों को ततकाल पाइपलाइन के माध्यम से ओक्सीजन उपलब्ध कराई जा सकेगी जिससे उन्हें तुरंट उप्चार मिल सके और वस्वस्थ होकर अपने घर जा सके इस संबन में गोरगपुर न्यूस से बात करते हुए जिलाची की साला के प्रमुक अधिक्षक डॉक्टर अभैचन शिर्वास्तों ने कहा हमारे जिलास्ताल में पीम केर फंड से ओक्सीजन प्लांट लगना है इस ओक्सीजन प्लांट में आयोल कंपनी लगा रही है इनके मार्केटिंग जो देखते हैं वायते बारता हो चुकी है इनको जगह चाहिए था वो जगह इनको निर्धारित कर दी गई है उसमें मुझे बिद्धूत कनेक्शन लोड बढ़वाना है और उनके लिए सिविल वर्क करवाना है इसके लिए एक्सियन विद्धूत से भी यहां पर मौका मुएना हो चुका है और उसके लिए करवाई चल रही है और उनके लिए आवसक भार बढ़वाना विद्धूत की लाइन देना उसके लिए अधिक टांसफार्मर लगना यह सब काम जल्दी जल्दी पूरा हो जाए जाएगा और वह भी अपना प्लांट लाने की इंतजार में है त्यारी में जैसे लाएंगे प्लांट लग जाएगा इससे लगबग 9000 लीटर पर मिनट मुझे आक्सिजन मिल जाएगी जिससे लगबग 200 बैट पर डारेक्ट आक्सिजन की सप्लाई उससे की जा सकती है इससे जो भी हम सिर्ड़ बैट की सप्लाई होने का मतलब है कि 200 बैट पर डारेक्ट आक्सिजन हम से सप्लाई कर लेगा इस संबंद में दीयम साब के द्वारा फंट से एक गैस फिलिंग प्लांट अक्सिन फिलिंग प्लांट लग रहा है यह प्लांट टोरेंट कंपनी लगा रही है इनको चार गुड़े साड़े तीन मीटर की जगह चाहिए साथ उसकम बेगी कुछ आई ढाइ मीटर होने चाहिए इसकी उनको अस्थान दिखा दिया गया है और यह जल्दी लग जाएगा जिससे वह सिरेटर की फिलिंग है कर सके हैं इसके लिए अस्थान ने धारित कर दिया गया है इसी के जहां पर हमारा वार्ड है टिटना सा वार्ड वहां पर उनको अस्थान मना के दे दिया जाएगा